हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पैराबोला। ओके, सो अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं स्ट्रेट लाइन, सर्कल, पैराबोला और उसके बाद इलिप्स। अब हम लोग हाइपरबोला पढ़ रहे हैं। जब हम लोगों का ये हाइपरबोला भी कंप्लीट हो जाएगा तब हम लोग पूरी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ चुके होंगे। उसके बाद from the coordinate coordinate geometry कोई भी क्वेश्चन अगर बन के आया होगा, चाहे जेईई मेन हो या जेई एडवांस, हम उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ओके, तो देखो यहाँ पे डेफिनेशन जो है हाइपरबोला की हम लोग दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। डेफिनेशन वन को देखते हैं सबसे पहले। A hyperbola is the locus of point in a plane. मतलब हाइपरबोला एक पॉइंट का लोकस है। ऑब्वियसली कोई भी शेप, चाहे इलिप्स हो या फिर पैराबोला हो, एक पॉइंट का लोकस है। कैसे पॉइंट का? Which move in the plane in such a way, किस तरीके से मूव कर रहा है देखो डार्क में, that the ratio of its distance from a fixed point, जिसे हम लोग फोकस बोलते हैं, to its distance from a fixed line directly is always constant. तो डेफिनेशन नंबर वन जो है ये जनरल डेफिनेशन है, ये कॉनिक्स की भी डेफिनेशन है। इसमें यहाँ पे जो फिक्स्ड पॉइंट है उसको हम लोग फोकस बोलते हैं और जो फिक्स्ड लाइन है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डायरेक्टरी। तो लेट सपोज पी एक पॉइंट है H comma K, okay, fix line जो है हम लोगों का ये है। अब फिक्स लाइन का हम लोग कुछ नाम दे देते हैं, जैसे कि यहाँ पे मान लो मैंने पॉइंट दिया ए और यहाँ पे मैंने पॉइंट दे दिया बी। तो ए भी एक फिक्स लाइन है, मतलब वही है, कहीं पे भी इधर उधर शिफ्ट नहीं हो रही है, और एस एक फिक्स पॉइंट है। अगर हम लोग डिस्टेंस कैलकुलेट करें एस से पी की या फिर पी से एस की अपॉन पी एम, और ये कांस्टेंट आए और ये ई जो है ये ग्रेटर देन क्या हो, वन हो, तो हम लोगों ने ऐसा पढ़ा है कि हाइपरबोला के अंदर क्या होता है, एसेंट्रिसिटी ई की वैल्यू क्या होती है, वन से ज्यादा। इलिप्स के अंदर क्या होती थी, ई से वन से छोटी, और जो हम लोगों ने पैराबोला पढ़ा था उसके अंदर तो E is equal to one हुआ करता था। ओके, तो डेफिनेशन टू क्या है देखो, डेफिनेशन वन जो है वो कॉनिक्स से मिलकर आई है, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर। The hyperbola is the set of all the point in a plane, the difference, अब देखो ये वाला वर्ड यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, difference of whose distance from two fixed point in a plane is a constant. तो देखो ये सपोज करो कोई पी पॉइंट पी है, वेरिएबल पॉइंट है, इसका हम लोकस कैलकुलेट कर रहे हैं और दो फिक्स पॉइंट हमारे पास है एफ वन और एफ टू। अगर हम P से एफ वन की डिस्टेंस निकालें, P से एफ वन की और P से एफ टू की डिस्टेंस निकालें और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें और उसका मोड ले लें। मोड मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि एफ वन और एफ टू में से कोई भी पास हो सकता है P के। नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, जैसे मान लो हम लोगों के पास हाइपरबोला है और एक पॉइंट हमें दिख रहा है, तो हम लोग देखेंगे पॉइंट से कौन सा वाला फोकस पास में, तो दूर वाला जो फोकस है वहां से डिस्टेंस निकालेंगे, माइनस पास वाला जो फोकस है वहां से डिस्टेंस निकालेंगे। इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हमेशा कितना आएगा, टू ए, है ना। तो इलिप्स और यहाँ पे एक थोड़ा सा आंसर है, क्या है वो अंतर, इलिप्स में क्या हुआ करता था, यहाँ पे प्लस हुआ करता था, P F one plus P F two is equal to two A. मतलब वहां पे जो डेफिनेशन अगर हम डिफाइन करते इलिप्स की तो किस तरीके से डेफिनेशन थी, sum of whose difference from two fixed point in a plane is constant. और यहाँ क्या आ गया, डिफरेंस, तो वहां सम हुआ करता था, यहाँ पे क्या हो गया, डिफरेंस। ओके, और एक मान लो कभी हम लोगों के पास ये कंसेप्ट है, ये तो हम लोगों ने शुरू में वैसे पढ़ ही लिया है, बट फिर भी एक बार हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे कि मान लो कोई इक्वेशन लिखी हुई है, general equation A X square plus B y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus c बराबर ज़ीरो। अब कोई बोल रहा है कि ये हाइपरबोला है, अगर ये हाइपरबोला है तो पहली बात सबसे फर्स्ट कंडीशन क्या होनी चाहिए, डेल्टा जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, है ना। और डेल्टा यहाँ पे पता होना चाहिए तुम्हें क्या होता है, एक डिटर्मिनेंट के अंदर वैल्यू निकालते हैं हम लोग, ए एच जी और यहाँ पे सिमेट्रिकली ए बी सी होता है, एच बी और यहाँ पे एफ, इस तरीके से सेम टू सेम जी और एफ और सी, ये होता है डेल्टा की वैल्यू। ओके, दे देखो सिमेट्रिक है ना, ए बी सी डायगोनल के अंदर, और यहाँ पे क्या है H H G G F F diagonally, ये दोनों सबके सब क्या है सिमेट्रिकली। तो सबसे पहले डेल्टा जीरो नहीं होना चाहिए और एच स्क्वायर ग्रेटर देन क्या होना चाहिए, ए बी। अगर ये कंडीशन दोनों है, मतलब सेकंड कंडीशन ये, फर्स्ट कंडीशन है, अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, अगर ये general equation of order two, तो हंड्रेड परसेंट ये इक्वेशन किसको रिप्रेजेंट कर रही होगी, हाइपरबोला का। कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन होते हैं, इस पूरी इक्वेशन के अंदर क्या है, एक कांस्टेंट वो गायब कर देगा और बोलेगा ये हाइपरबोला है, तो बताओ क्या कंडीशन होगी। तो यहाँ कंडीशन हम लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। और देखो डेफिनेशन नंबर वन से क्वेश्चन कैसे बनता है, हम लोगों को डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन मिल जाएगी क्योंकि फिक्स लाइन को डायरेक्ट्रिक्स कहा जाता है, और हम लोगों को पॉइंट दे देगा वो फोकस, और वो बोलेगा कि एसेंट्रिसिटी उसकी है टू थ्री कुछ भी, तो हम लोगों को ये फॉर्मूला लगाना आना चाहिए। पी एस हम लोग यहाँ पे क्या लिख देंगे, देखो पी एस का whole square is equal to E square P M square. अगर हम लोग ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे पी पॉइंट को एच कॉमा के मान के, तो हम लोगों को हाइपरबोला की इक्वेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, डेफिनेशन ऑफ हाइपरबोला। ओके, अब देखो इस डेफिनेशन के अंदर ये जो डेफिनेशन नंबर टू है, यहाँ पे डिफरेंस देखा है हम लोगों ने। ओके, अब इस डिफरेंस से बहुत सारी बातें हम लोगों को यहाँ पता होनी चाहिए। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वापस अगेन रीड करो definition. The hyperbola is the set of point in a plane, the difference of whose distance from two fixed point. अब ये जो दो फिक्स पॉइंट है ना, इन दोनों फिक्स्ड पॉइंट के मिड पॉइंट को ही क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ हाइपरबोला। ओके, और ये दोनों फिक्स पॉइंट को बोला जाता है फोकी ऑफ हाइपरबोला। ये दोनों पॉइंट जिस लाइन पर लाई करते हैं उसको बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस। ओके, इस लाइन के परपेंडिकुलर और सेंटर से जाने वाली एक जो दूसरी लाइन होती है उसको बोला जाता है कॉन्जुगेट एक्सिस, है ना। तो इलिप्स के अंदर हम लोगों ने पढ़ा था मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस, दो तरह के इलिप्स थे, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल, और वो किस पे डिपेंड थे, ए और बी की वैल्यू में। ए बड़ा है तो हॉरिजॉन्टल और बी बड़ा होता तो, तो वर्टिकल, है ना। यहाँ पे ऐसा नहीं है, ए बड़ा छोटा कुछ भी हो सकता है, कौन सा हॉरिजॉन्टल होगा कौन सा वर्टिकल होगा वो अभी हम लोग देखेंगे, किसके आधार पर देखेंगे, माइनस किसके आगे लगा हुआ है उसके आधार पर हम लोग ये देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्यों ना Standard equation of hyperbola generate कर लेते हैं, है ना। जैसा हम लोगों ने क्या पढ़ा, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ इलिप्स पढ़ा, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ पैराबोला पढ़ा, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्कल हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इलिप्स की इक्वेशन क्या थी, X square upon A square plus Y square upon B square is equal to one. तो स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला में कुछ ज़्यादा करना नहीं है, बस बी स्क्वायर की जगह क्या रख देते हैं, माइनस बी स्क्वायर। ये शॉर्टकट है डायरेक्ट इक्वेशन लिखने का तरीका है ना, हाइपरबोला हो जाएगा। और जितने भी फॉर्मूले जो हम लोगों ने स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ इलिप्स, जो मेजर एक्सिस जिसके अंदर क्या हुआ करती थी एक्स एक्सिस, अगर उसमें बी स्क्वायर की जगह माइनस बी स्क्वायर रख दें तो सारे काम हमारे आसान हो जाएंगे। ओके, अब देखो अभी जो हम लोगों ने डेफिनेशन नंबर टू पढ़ी उसके आधार पर हम लोगों ने देखा दो फिक्स पॉइंट होते हैं। तो इस डायग्राम के अंदर दो फिक्स पॉइंट दिख रहे हैं, एक है एफ वन और एक है एफ टू, और ये P point X comma Y जो है एक किसी कर्व पे है और उसी कर्व की हमें इक्वेशन निकालनी है। और कर्व पे है और मान लो कर्व बताया हुआ है कि हाइपरबोला है, तो हाइपरबोला की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अभी अभी हम लोगों ने क्या देखा, पी एफ वन। अब देखो तुम पी से खुद देख लो, एफ वन दूर है, है ना, और एफ टू, जैसे पी एफ टू यहाँ पे कम है और पी एफ वन ज़्यादा है, तो P F one minus P F two is equal to, अभी अभी हम लोगों ने देखा इन दोनों, अ, जो है डिस-, डिस्टेंस का जो है डिफरेंस है वो कितना होता है, टू ए के बराबर होता है। और एक और बात, ये जो टू ए है, ये टू ए है वो लेस देन कितना होता है, टू सी, है ना, बराबर नहीं होना चाहिए और ग्रेटर देन भी नहीं होना चाहिए, तभी जाके क्या बनेगा, इलिप्स, मतलब हम लोगों का हाइपरबोला बनेगा। मतलब क्या होना चाहिए, सी ग्रेटर देन ए होना चाहिए। हम ऊपर वाली इक्वेशन को ऐसा लिख सकते हैं। अब देखो एफ वन हम लोगों ने मान लिया माइनस सी कोमा जीरो है, एफ टू हमने मान लिया सी कोमा जीरो है, तो हम पी एफ वन कैलकुलेट कर सकते हैं। P F one distance formula से अगर हम लोग फॉर्मूला कर, से फाइंड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, देखो एक्स प्लस सी का होल स्क्वायर, एक्स प्लस सी का whole square plus Y minus zero का होल स्क्वायर, मतलब वाई का होल स्क्वायर, है ना। तो ये तो हो गई हम लोगों की डिफरेंस, मतलब डिस्टेंस पी एफ वन। इसी तरीके से हम लोग पी एफ टू भी निकाल लेते हैं, तो पी एफ टू कितनी हो जाएगी, P point X comma Y और एफ टू पॉइंट है सी कोमा जीरो, तो ये डिस्टेंस हो जाएगी एक्स माइनस सी का square plus Y square is equal to two है। अब हम लोगों को और कुछ नहीं करना, ये हमने डेफिनेशन से इक्वेशन लिखी है, अब इस इक्वेशन को हम लोगों को क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो ये माइनस वाली टर्म मैं राइट हैंड साइड के अंदर ले जाता हूँ, तो देखो ये क्या हो जाएगा, under root X plus C का whole square plus Y square is equal to, हम लोग लिख सकते हैं इस इक्वेशन को two A plus under root X minus C का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। अब दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं, क्या कर देते हैं हम लोग, स्क्वायर बोथ साइड, क्योंकि हम लोगों को स्टैंडर्ड इक्वेशन तक पहुंचना है। तो अगर हम दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड वाला स्क्वायर गायब हो जाएगा, तो ये क्या लिख पाएंगे हम इसको, एक्स प्लस सी का square plus Y square is equal to, अब राइट हैंड साइड के अंदर क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लग जाएगा, तो four A square plus under root गायब, मतलब हम लिख सकते हैं एक्स माइनस सी का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, है ना। ये हो गया A square plus B square. अब किसकी बारी है, प्लस टू ए बी लिखने की, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, फोर ए अंडर रूट के अंदर एक्स माइनस सी का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, ठीक है। अब इस इक्वेशन को थोड़ा और आगे सॉल्व करते हैं। हम लोगों को बिल्कुल सिंप्लीफाई करके छोटी सी इक्वेशन के फॉर्म में इसको लेकर आना है। ओके, तो अब हम लोग इसको थोड़ा बहुत सॉल्व करेंगे। तो सिंप्लीफाई करके हमारे पास ये इक्वेशन, ये इस तरह का से कुछ फॉर्म आएगा। देखो c x upon a minus a बराबर अंडर रूट वाली टर्म मैं राइट हैंड साइड के अंदर रख रहा हूँ, बाकी सबको मैं लेफ्ट के अंदर लेकर आ गया। उसके बाद ये हम लोगों के पास आया है एक्स माइनस, और हमने फोर ए को डिवाइड भी कर दिया, एक्स माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। अब दोबारा हम लोग यहाँ पे इस इक्वेशन का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे और इसको आगे सॉल्व करेंगे। तो स्क्वायर करके आगे सॉल्व करने पे हम लोगों को इक्वेशन मिलेगी कुछ इस तरीके से, x square upon a square minus y square divide by c square minus a square बराबर वन। ओके, अब हम लोग यहाँ पे क्या कर लेते हैं, देखो एक थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं कि ये जो c square minus a square है इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखो c square minus a square को हम लोग लिख देते हैं बी स्क्वायर। तो इक्वेशन हमारे पास आ जाएगी x square upon a square minus y square upon b square is equal to one. अब देखो इस वाले ही रिजल्ट से c square minus a square is equal to b square से हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं इसको कि सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, a square plus b square. और सी को तो हम लोग जानते ही हैं वो क्या होता है, ए ई। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ए ई का square is equal to a square plus b square. अब देखो तुम खुद सोचो इलिप्स के अंदर यहाँ पे क्या रिलेशन होता था, a square minus b square is equal to a e का होल स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे अगर मैं बी स्क्वायर की जगह माइनस बी रखता तो ए स्क्वायर माइनस माइनस क्या हो जाता, प्लस, तो a square plus b square is equal to a square आता। यही तो मैं बता रहा था तुम्हें, है ना। तो यहाँ पे ये हो गए हम लोगों की standard equation of hyperbola. Okay, ये हो गया हमारा इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला। अभी हम लोगों ने पढ़ा है just standard equation of hyperbola. अब हम इस स्टैंडर्ड इक्वेशन से रिलेटेड, मतलब आगे हम लोगों को हाइपरबोला के बारे में कुछ भी नहीं पता, बट फिर भी लोकस से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन हम लोगों को लिखा हुआ है, देखो क्या कह रहा है ये, यहाँ पे ऐसा बता रहा है ये two circle are given such that they neither intersect nor touch. Okay, तो सबसे पहले हम लोगों को वो बना लेना चाहिए जो ये बता रहा है कि दो ऐसे सर्कल हैं जो ना तो इंटरसेक्ट कर रहे हैं और ना क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को टच कर रहे हैं। तो दूर दूर कोई दो सर्कल है, सर्कल वन सर्कल टू। ओके, फिर आगे की क्या कहानी क्या है, the locus of centre of variable circle है ना, वेरिएबल सर्कल के सेंटर का लोकस हमें बताना है, which touches both the circle externally. Okay, अब हम लोगों को एक ऐसा सर्कल बनाना है जो इन दोनों सर्कल को एक्सटर्नली क्या कर रहा हो, टच कर रहा हो। ठीक है, तो एक सर्कल हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं जिसके हम लोगों को सेंटर का क्या बताना होगा, लोकस बताना होगा। ओके, तो इस तरह का कुछ सर्कल बना लेते हैं हम लोग। ये एक सर्कल है। ओके, थोड़ा सा रॉन्ग हो गया, एक सर्कल है जो एक्सटर्नली दोनों के दोनों कांस्टेंट सर्कल को क्या कर रहा है, टच कर रहा है। ओके, तो देखो यहाँ पे हम लोगों को ये सर्कल दिया हुआ है, सर्कल दिया है मतलब इसका क्या दिया हुआ है हम लोगों को, सेंटर भी दिया हुआ है और इसकी रेडियस भी दी हुई है। और दूसरा वाला सर्कल का हम लोग सेंटर मान लेते हैं कि वो क्या है, सी टू, और उसकी रेडियस भी हम लोगों को पता होना। अब ये यहाँ पे मान लेते हैं हम लोग पॉइंट सी, और लोकस हमें इसी पॉइंट का निकालना है, जिसका लोकस निकालना होता है उसको हम लोग क्या मान लेते हैं, एच कॉमा के। अब क्यों ना इसके सभी सेंटर्स को हम लोग मिला देते हैं, ठीक है। तो क्या देखो ये सी वन को मैंने मिला दिया सी टू से, और सी टू को मिला देते हैं हम सी वन से, सी से, और सी को मिला देते हैं हम लोग सी वन से। ओके, तो देखो पहले वाले की रेडियस कितनी है, आर वन, ये हम लोग मान सकते हैं, और इसकी रेडियस मान लेते हैं are to है। ओके, ये वाले सर्कल की रेडियस हमें पता नहीं है, इस वाले रेडियस की रेडियस मान लेते हैं हम लोग, इस वाले सर्कल की जो वेरिएबल सर्कल है रेड कलर का, उसकी हमें रेडियस नहीं पता, सेंटर भी नहीं पता, और हमें सेंटर का ही क्या निकालना है, लोकस निकालना है। बट एक बात यहाँ पे दी हुई है, वो क्या है कि ये जो रेड वाला सर्कल है दोनों को एक्सटर्नली क्या करेगा, टच करेगा। अब देखो जैसा कि हम लोगों ने सर्कल के अंदर नॉलेज पढ़ी है, तो अगर मैं जैसे मान लो नाम दे देता हूँ इसका एस वन, इसको दे देता हूँ मैं एस टू, और इसको नाम दे देता हूँ एस। तो देखो S one and S touch externally to each other, जैसा वो बता रहा है। अगर ये एक दूसरे को टच करते हैं तो दो सर्कल जब एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं तो हम लोग क्या रिलेशन लिख सकते हैं, दोनों के सेंटर के बीच की डिस्टेंस, मतलब सी सी वन बराबर हम लोग लिख सकते हैं addition of radiation, radian R plus R one हम लोग ऐसा लिख सकते हैं। ये का यही केस जो हम लोगों ने यहाँ पे लिखा, किसके लिए भी हम लोग ऐसा कर सकते हैं, एस टू एंड एस के लिए भी ऐसा हो सकता है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, सी टू और सी के बीच की डिस्टेंस, मतलब सी सी टू बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, C C two is equal to R plus R two, और ये इक्वेशन नंबर हमारी क्या हो गई, टू। अब देखो इक्वेशन नंबर फर्स्ट में से इक्वेशन नंबर सेकंड माइनस कर देते हैं, तो ये क्या मिल जाएगा हम लोगों को, C C one minus C C two is equal to, देखो आर से आर कट जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा R one minus R two. अब देखो क्योंकि आर वन कॉन्स्टेंट है, are to constant है, तो R one minus R two भी कॉन्स्टेंट होगा, तो हमें क्या मिल गया, देखो C C one minus C C two बराबर हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, कॉन्स्टेंट लिख सकते हैं। और ये हम लोगों की जो ये डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन किसको सजेस्ट कर रही है, हाइपरबोला को। हाइपरबोला, ऐसा मत सुनना कि हम हाइपरबोला पढ़ रहे हैं तो हमारा आंसर हाइपरबोला ही होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो सेकंड वाली डेफिनेशन हम लोगों ने पढ़ी थी कि भाई हाइपरबोला पे कोई पॉइंट है, तो वो दो फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस दोनों की कैलकुलेट करो और दोनों डिस्टेंस का डिफरेंस निकालो, तो वो क्या होना चाहिए, कांस्टेंट, है ना। तो यहाँ जो दो फिक्स फोकस है वो दिए हुए एस वन और एस टू सर्कल के सेंटर है, ओके। और जो वेरिएबल सर्कल है उसका सेंटर हमेशा हाइपरबोला पे लाई करेगा, तो इसका आंसर क्या हो गया, हाइपरबोला, जो ऑप्शन नंबर किसमें गिवन है, ऑप्शन नंबर डी के अंदर गिवन है। तो इसके जैसा एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं।
If the base of triangle and क्या लिखा हुआ है, if the base of triangle, okay, and ratio of tangent, ratio, ratio of tangent of half of base angle are given. तो first of all we need to draw the triangle, then only we can solve. तो देखो एक ट्रायंगल हम लोग बना लेते हैं, जैसा कि ये बता रहा है। ये लो, इस ट्रायंगल का नाम दे देते हैं हम लोग A B C. Let triangle is A B and C. Normally हम कैपिटल ए के सामने वाली साइड को बताते हैं स्मॉल ए लेंथ, मतलब बी सी की लेंथ कितनी है, स्मॉल ए, और बी एंगल के सामने ए सी लाइन को हम लोग बोल देते हैं स्मॉल बी, जैसा कि हम लोगों ने सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल के अंदर देखा था, और इसको बोल देते हैं हम लोग सी। अब देखो ये बोल क्या रहा है, if the base of triangle, base का मतलब तो बी सी है, है ना, और if the base of triangle and ratio of tangent of half of base angle are given, this thing are given, then the locus of opposite vertex is. तो हम लोगों को लोकस किसका निकालना है, ए का लोकस निकालना है, और हम लोगों को यहाँ पे गिवन क्या है, in triangle A B C, what is given means what is constant, वो है बेस। हम लोगों को डायग्राम जैसा दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग हमारा बी सी जो है वो बेस है, और इसकी लेंथ कितनी है ए, और देखो ये गिवन है, मतलब हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं, कांस्टेंट बोल सकते हैं। ओके, उसके अलावा दूसरी बात देखो वापस से समझो, ratio of tangent of half of base angle, है ना, तो हाफ ऑफ बेस एंगल का मतलब क्या है, बी एंगल और सी एंगल का हाफ, मतलब B by two and C by two. B by two और सी बाई टू का क्या करना है, टेंजेंट, मतलब tan B by two and tan C by two का रेशियो गिवन है, tan B by two divide by tan C by two is given. अब वो गिवन है, वो कितना है, वो कांस्टेंट है, तो हम लोग मान लेते हैं कि वो के है, तो ये भी क्या हो गया भाई, कांस्टेंट हो गया। Tan B by two upon tan C by two constant है। अब निकालना क्या है, then find the locus of opposite vertex, मतलब हम लोगों को ए पॉइंट का क्या निकालना है, लोकस निकालना है। अब दी हुई कंडीशन हमारे पास एक तो ये है और एक ये है, तो देखो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे जो सेकंड वाली इक्वेशन है उसको देखने के बाद टेन बी बाई टू का फॉर्मूला जो कि हम लोगों ने सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल के अंदर पढ़ा है वो दिमाग में आना चाहिए, उसके बिना हम इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएँगे, है ना। तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन जेई एडवांस पे बेस्ड है, क्यों? क्योंकि solution of triangle mainly advance में ही पूछा जाता है, जेई मेंस में इतना आता नहीं है वो। ओके, तो टेन बी बाई टू का हम लोगों को फॉर्मूला आना चाहिए, तो वो कितना हम लोगों ने पढ़ा था, अंडर रूट, है ना, ये काफ़ी टाइम हो गया होगा पढ़े, बट फिर भी याद होना चाहिए, S minus C into S minus A, ये डिवाइड में भी इसमें कुछ कुछ होता था, divide by S into S minus B, ये हो गया हमारा टेन बी बाई टू। और टेन सी बाई टू के लिए क्या फॉर्मूला हो जाएगा, सिमेट्री से कर सकते हैं, यहाँ बी था तो डिवाइड में एस माइनस बी था, अब यहाँ सी है तो डिवाइड में S into S minus C हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, S minus A into S minus B divide by S into S minus C. ये हम लोग इक्वेशन नंबर टू को दोबारा लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मूला है, टेन बी बाई टू का, और टेन सी बाई टू का फॉर्मूला ये वाला फॉर्मूला है, ठीक है। अब देखो, अब जो कट रहा है उसको कट कर दो। एस है ना, एस हम लोगों को पता होना चाहिए, ये क्या होता है, A plus B plus C, okay. तो एस की हम लोगों को डेफिनेशन पता ही है, A plus B plus C, A plus B plus C upon two होता है। ये वही है जो हीरोज फॉर्मूला के अंदर हम लोग पढ़ते थे, ठीक है। तो इस इक्वेशन को थोड़ा और सॉल्व कर लिया जाए तो देखो एस से एस कट रहा है और एस माइनस ए से एस माइनस ए कट रहा है। अब जो भी बच रहा है यहाँ पे वो हम लोग लिख देते हैं। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, S minus C upon S minus B ही बचेगा नीचे की तरफ, और ये क्या हो जाएगा के। देखो मेरी बात सुनना, यहाँ पे स्क्वायर है और राइट हैंड साइड के अंदर कांस्टेंट है, है ना। तो अगर हम लोग स्क्वायर कर भी देंगे तो राइट हैंड साइड के अंदर तो कांस्टेंट रहेगा ना, उसको के वन मान लेते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद क्या करें, तो इसके बाद अप्लाई कर दो componendo and dividendo, componendo and dividendo, जिसको योगांतरानुपात, योगांतरानुपात बोलते हैं गुजराती लैंग्वेज के अंदर, है ना, हिंदी में भी शायद यही वर्ड है। तो इसके अंदर क्या हो जाता है, ऊपर एडिशन नीचे माइनस, हम लोग कैसा भी कर सकते हैं। देखो मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ये क्या होता है, P by Q is equal to A upon B लिखा है, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, P plus Q upon P minus Q is equal to A plus B upon A minus B, है ना। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, P minus Q upon P plus Q is equal to, inverse कर दिया दोनों तरफ और कुछ नहीं है, A minus B upon A plus B, okay. तो देखो यहाँ पे हम लोग वही अप्लाई कर रहे हैं, तो ये क्या लिख सकते हैं हम लोग, X minus C minus S minus B divide by, अब नीचे प्लस कर लो, S minus C plus S minus B, और ऊपर भी क्या हो जाएगा, K minus one upon K plus one. अब देखो ऊपर और नीचे जो कट हो रहा है कट कर दो, और बाकी जो बच रहा है उसको लिख दो। तो यहाँ ऊपर क्या हो जाएगा, बी माइनस सी, और नीचे एस और एस ऐड हो जाएंगे तो वो हो जाएगा two S minus B plus C, ऐसा कुछ हो जाएगा। और राइट हैंड साइड के अंदर क्या हो जाएगा हमारा, K minus one upon K plus one, वो अभी भी कांस्टेंट है। के अगर कांस्टेंट है तो टू के या K plus one K minus one सब कांस्टेंट ही होंगे ना। अब देखो टू एस बराबर हम लोगों को पता है क्या होता है, A plus B plus C, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी माइनस सी, और डिवाइड के अंदर हम ए लिख सकते हैं, ए बराबर हम लोग लिख सकते हैं K minus one upon K plus one, तो ये हो जाएगा हम लोगों का B minus C is equal to A into K minus one upon K plus one. अब बी देखो क्या है, बी है ए सी डिस्टेंस, और सी जो है वो कि-, कौन सी डिस्टेंस है, ए बी डिस्टेंस, और वो आ रहा है के की फॉर्म में, के की फॉर्म में आ रहा है मतलब वो क्या है, कांस्टेंट है। अब देखो A C minus A B is equal to constant, तो थोड़ा सा ट्राई करो, ए जो है उसका लोकस हम लोगों को निकालना है, तो एक ऐसे पॉइंट का लोकस जिसकी दो फिक्स्ड पॉइंट से डिस्टेंस का डिफरेंस कांस्टेंट होता है वो होता है हाइपरबोला। सो यहाँ पे हम लोगों का आंसर क्या हो जाएगा, locus of.
vertex, locus of vertex of point of point A is what, hyperbola, है ना। तो यहाँ पे क्या कांस्टेंट था, बी और सी लेंथ कांस्टेंट थी, और टेन बी बाई टू और टेन सी बाई टू का जो है रेशियो कांस्टेंट था। ओके, तो यहाँ पे हम लोगों को ए पॉइंट का क्या निकालना था, लोकस, और वो लोकस कितना आ रहा है हमारे यहाँ पे निकल के, हाइपरबोला आ रहा है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग basic term associated to hyperbola पढ़ लेते हैं। यही टर्म हम लोग पहले भी पढ़ते हुए आए हैं, जैसा कि हम लोगों ने देखा था पैराबोला के अंदर। तो पैराबोला के अंदर बहुत सारी बातें हम लोगों ने देखी थी, फोकस, डायरेक्ट्रीज, है ना, फोकस के पॉइंट के कोऑर्डिनेट, डायरेक्ट्रीज की इक्वेशन। ओके, तो ये सब हम लोग यहाँ पे भी देख लेते हैं। तो सबसे पहली बात है फोकस। फोकस अभी अभी हम लोगों ने देखा, जो दो फिक्स पॉइंट होते हैं उसी को फोकस बोलते हैं, बट फिर भी अगर डिफाइन करना हो तो the two fix point are called the foci of the hyperbola are denoted by F one and F two. The distance between two foci F one and F two is denoted by two C. ये जो टू सी है, ये, ये वाली डिस्टेंस, ये किसके बीच बिटवीन होती है, एफ वन और एफ टू के बीच की डिस्टेंस होती है। ये एफ वन और एफ टू के बीच की डिस्टेंस होती है, और यही तो डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं टू ए ई, है ना। तो पहला फोकस हम लोगों का जो है ये एफ वन, अगर लेफ्ट में हम लोग ले रहे हैं तो ये कितना हो जाता है, माइनस ए ई कॉमा जीरो, और एफ टू जो है वो क्या हो जाता है, ए ई कॉमा जीरो। इस तरीके से हम लोगों के पास फोकस के कोऑर्डिनेट आते हैं। दोनों के बीच की डिस्टेंस टू ए ई है, जिसको हम लोग बोलते हैं टू सी, मतलब C is equal to A E. ठीक है, नेक्स्ट क्या हो जाएगा, सेंटर। सेंटर कुछ भी नहीं होता, the mid point of line joining the foci is called the centre of hyperbola, है ना। तो जो हम लोग स्टैंडर्ड इक्वेशन जानते हैं उसके अंदर नॉर्मली जो होता है ओरिजिन, ओरिजिन को हम लोग क्या बोल देते हैं, सेंटर बोल देते हैं। ओके, नेक्स्ट, अब देखो आगे बात ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस की। The line through the foci is called the transverse axis, length of transverse axis is two A. Okay, तो देखो ये हम लोगों की वाई एक्सिस है और ये हो गया एक्स एक्सिस। यहाँ पे हम लोगों का ये मैंने हाइपरबोला बना दिया है ना, ये दो पैराबोला नहीं है, ये एक हाइपरबोला है जिसकी दो अलग-अलग ब्रांचेस हैं, है ना। तो ये हाइपरबोला जिस लाइन के सिमेट्रिक होती है, जिस लाइन के सिमेट्रिक, है ना, तो वैसे तो ये हाइपरबोला दोनों के ही सिमेट्रिक है यहाँ पे, बट यहाँ पे देखो ये जो वाई एक्सिस के लेफ्ट में और राइट में दोनों तरफ एक जैसा है, या फिर हम लोग ऐसा बोल सकते हैं जिस एक्सिस को ये इंटरसेक्ट करती है फोकस पे, तो उसकी लेंथ कितनी होती है, टू ए, और उसको क्या बोला जाता है, ट्रांसवर्स एक्सिस। तो इस वाले केस में ये वाली ट्रांसवर्स एक्सिस है और यहाँ पे इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, कॉन्जुगेट एक्सिस। यहाँ पे देखो नीचे वाले डायग्राम के अंदर लिखा हुआ है कॉन्जुगेट एक्सिस की definition, the line segment through the centre and the perpendicular to the transverse axis is called the conjugate axis, length of the conjugate axis is two B. ये हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि हम लोगों को इंग्लिश में जो नाम है उनके साथ थोड़ा कंफर्टेबल हम लोग हो जाएं, और कुछ नहीं। वैसे तो ट्रांसवर्स एक्सिस क्या होती है तुम लोग जानते हो, कॉन्जुगेट एक्सिस भी, बट फिर भी कंफर्टेबल होने के लिए। ओके, नेक्स्ट वर्टिसेस क्या होते हैं? जहां एक्सिस को हाइपरबोला इंटरसेक्ट करता है उसको वर्टिसेस बोलते हैं। The point at which the hyperbola intersect the transverse axis are called the vertices of the hyperbola. ठीक है, तो देखो यहाँ पे ये वर्टिसेस है, ये वर्टिसेस और ये वर्टिसेस, और इसके जो कोऑर्डिनेट हो जाते हैं वो क्या हो जाते हैं, a comma zero and minus a comma zero. और इसी की तो डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस दोनों पॉइंट को, इसको दे देते हैं हम नाम ए, इसको नाम दे देते हैं हम लोग A dash. A A dash is equal to कितना होता है, two A, that is the length of transverse axis. The distance between two vertices is denoted by 2a. Eccentricity हम लोग जानते हैं हाइपरबोला के लिए कितनी होती है, ग्रेटर देन 1। डायरेक्ट्रिक्स, अब देखो डायरेक्ट्रिक्स वाली के इक्वेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट्रिक्स वही लाइन है जो फिक्स लाइन बोलते हैं जिसको हम लोग, directrix the line perpendicular to transverse axis and cut it at the distance of a square upon c from the centre. मतलब देखो ये वाले हाइपरबोला को देखो, ये हम लोगों की ब्रांचेस हैं, ये वाली ब्रांच और ये वाली ब्रांच, ये किसकी है, हाइपरबोला की ब्रांचेस हैं। और ये जो बीच में जो हम लोगों की लाइन है वो कितनी है, डायरेक्ट्रिक्स, मतलब ये है, इसको दे दो डी वन नाम और इसको नाम दे दो डी टू। ये सेंटर से ए स्क्वायर अपॉन सी की डिस्टेंस पर होती है। ए स्क्वायर सी की डिस्टेंस होती है, मतलब x is equal to A square upon A E, मतलब एक्स इज इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं ए अपॉन ई। ये किसकी इक्वेशन लिख सकते हैं हम लोग, डायरेक्ट्रिक्स, एक पहले वाले डायरेक्ट्रिक्स की और दूसरे वाले डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन हम लोग क्या लिख सकते हैं, x is equal to minus A upon E. देखो ये डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन अगर हम लोगों को पता है तो इनकी हेल्प से हम लोग लेटस रेक्टम क्या निकाल सकते हैं, लेटस रेक्टम। अभी देखो इसके आगे हम लोग देखेंगे तो ये हो गया हमारा डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन डी वन और D two. Okay, next length of latus rectum. Length of latus rectum, तो सबसे पहली बात लेटस रेक्टम क्या होता है, तो ये कोई नया नहीं है, है ना। हाइपरबोला के अंदर ऐसा मत समझना कि हर बात नई है, ये पुरानी बातों से सब लिंक है। जिस तरीके से इलिप्स के अंदर लेटस रेक्टम एक कॉर्ड होती थी जो फोकस से जाती थी, यहाँ पे भी फोकस से जा रही है और मेन एक्सिस जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस, तो ट्रांसवर्स एक्सिस के वो क्या होगी, परपेंडिकुलर। ओके, अब लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम हम लोगों को अगर कैलकुलेट करना है, क्या कैलकुलेट करना है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। तो सबसे पहले हम लोगों को किसकी इक्वेशन पता होनी चाहिए, इसकी क्या नाम से, लेटस रेक्टम की इक्वेशन पता होनी चाहिए। तो लेटस रेक्टम की जो इक्वेशन है वो फोकस से जा रही है, इसलिए इक्वेशन क्या हो जाएगी इसकी, x is equal to A E और एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगी, माइनस ए ई, क्योंकि फोकस से जा रही है। अब इसको दोनों को सॉल्व कर लो किसके साथ, x square upon a square minus y square upon b square is equal to one के साथ। तो हम लोगों के पास जो है वो कोऑर्डिनेट आ जाएँगे, और कोऑर्डिनेट किसके मिल जाएँगे हम लोगों को, ये जो लेटस रेक्टम है उसके दो पॉइंट, एक है एल और एक है एल डैश। तो इन दोनों को अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों का, यहाँ पे बस x is equal to a ही रखना है हम लोगों को, यहाँ पे क्या रखना है, ए ई का whole square upon a square minus y square upon b square is equal to one. अब देखो यहाँ पे ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, और यहाँ पे एक और रिलेशन हम लोग यूज़ कर सकते हैं, वो क्या है हम लोगों का रिलेशन ए बी और ई में। तो अगर वो रिलेशन हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे तो उससे हम लोगों को लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम जो है वो मिल जाएगा एल एल डैश, जो कि होता है two b square upon a. तो ये अभी तक हम लोगों ने सिर्फ एक ही हाइपरबोला के बारे में स्टडी करी है, और वो कौन सा था, x square upon a square minus y square upon b square is equal to one. अब नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग पढ़ेंगे कॉन्जुगेट हाइपरबोला, जिसके अंदर x square upon something minus y square नहीं होगा, y square upon b square minus x square upon a square is equal to one, इस तरीके से कोई इक्वेशन लिखी हुई होगी, ठीक है। तो देखो हाइपरबोला के अंदर वैसे तो बहुत सारी चीज़ें कॉमन है जो हम लोग सर्कल, पैराबोला और इलिप्स के अंदर पढ़ते हुए आए हैं। क्या क्या, जैसे टेंजेंट की इक्वेशन टी बराबर जीरो होती है, कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट की इक्वेशन भी, कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट की इक्वेशन भी टी बराबर जीरो होती है, है ना। पेयर ऑफ टेंजेंट की equation S S one is equal to T square होता है, वो कंसेप्ट भी यहाँ पे वैसा का वैसे रहेगा। तो ये कंसेप्ट अलग से हाइपरबोला में कोई पढ़ने की जरूरत हम लोगों को नहीं है, जो एक्स्ट्रा है हाइपरबोला के अंदर।